नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। लोकसभा चुनावों के बीच इस वक्त aam aadmi party की नेता आतिशी का बड़ा बयान सामने आया है। उनका कहना है कि अब लोकसभा चुनावों और प्रचार की कमान जो है वो arvind kejriwal की पत्नी यानी कि सुनीता केजरीवाल संभालेंगी। बाकायदा न सिर्फ वो दिल्ली में बल्कि पंजाब, हरियाणा और गुजरात में भी चुनावी प्रचारों को अंजाम देंगी। दरअसल इस पूरे मामले को लेकर के आज दिल्ली की मंत्री आतिशी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जिसमें उन्होंने ये तमाम बातें रखी हैं और उनका कहना है कि कल से ही सुनीता केजरीवाल जो है वो चुनावी प्रचार शुरू कर देंगी। दरअसल आपको बता दें कि दिल्ली में छठे चरण में 25 मई को लोकसभा चुनाव के लिए वोट डाले जाएंगे और इसी दिन राजधानी की सभी सात सीटों पर वोट डाले जाएंगे। तिहाड़ जेल में बंद CM arvind kejriwal की पत्नी सुनीता केजरीवाल शनिवार 27 अप्रैल से चुनाव प्रचार की शुरुआत करेंगी। arvind kejriwal फिलहाल दिल्ली शराब घोटाला मामले में जेल में बंद है, इसलिए उनकी पत्नी ने मोर्चा संभाल लिया है। सुनीता केजरीवाल अब aam aadmi party की चुनाव प्रचार बनेंगी। वो शनिवार को पूर्वी दिल्ली लोकसभा क्षेत्र में रोड शो से अपने प्रचार का शुरुआत करेंगी। सुनीता केजरीवाल रविवार 28 अप्रैल को पश्चिमी दिल्ली में रोड शो करेंगी। सुनीता दिल्ली के अलावा पंजाब, हरियाणा और गुजरात में भी चुनाव प्रचार करेंगी। सुनीता केजरीवाल के चुनाव प्रचार किए जाने की जानकारी aam aadmi party के नेता और दिल्ली के शिक्षा मंत्री आतिशी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दिया। हालांकि इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत भी की है। सुनिए आतिशी का बयान, आखिर वो सुनीता केजरीवाल के इस चुनावी सफर को लेकर के क्या कह रही है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार और उनके राजनीतिक हथियार एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने लोकसभा के चुनाव की घोषणा होने के बाद arvind kejriwal जी को इसलिए गिरफ्तार किया कि वो लोकसभा के चुनाव में प्रचार ना कर सके। लेकिन मैं भारतीय जनता पार्टी को ये बताना चाहती हूं कि उनका दांव उल्टा पड़ गया है, क्योंकि दिल्ली के लोग, पंजाब के लोग, देश भर के लोग arvind kejriwal जी की गिरफ्तारी का विरोध कर रहे हैं और aam aadmi party को वोट देके वो इस गिरफ्तारी का जवाब देंगे। कल से यानी 27 अप्रैल से arvind kejriwal जी की धर्मपत्नी सुनीता केजरीवाल जी arvind kejriwal जी की गिरफ्तारी के विरोध में, arvind kejriwal जी के लिए आशीर्वाद मांगने के लिए, aam aadmi party के प्रत्याशियों के लिए समर्थन मांगने के लिए प्रचार में उतरेंगी। वो दिल्ली में प्रचार करेंगी, वो पंजाब में प्रचार करेंगी, वो हरियाणा की कुरुक्षेत्र सीट जो aam aadmi party लड़ रही है वहां पे प्रचार करेंगी, वो गुजरात में भी प्रचार करेंगी। देखिए, वो arvind kejriwal जी के लिए आशीर्वाद मांगने जा रही हैं। दिल्ली के लोगों का प्यार, दिल्ली के लोगों का आशीर्वाद arvind kejriwal जी के साथ है। और कल जब वो ईस्ट दिल्ली लोकसभा सीट में जाएंगी, परसों जब वो वेस्ट दिल्ली लोकसभा सीट में जाएंगी, मुझे इस बात का पूरा भरोसा है कि दिल्ली के लोग उनको अपना आशीर्वाद देंगे, arvind kejriwal जी को अपना आशीर्वाद देंगे और aam aadmi party को वोट देंगे।
वहीं दूसरी ओर दिल्ली शराब घोटाला मामले को लेकर के arvind kejriwal को लेकर के लगातार BJP इस वक्त हमलावर नजर आ रही है।
दिल्ली के BJP नेता मनजिंदर सिंह सिरसा ने इस पूरे मामले में एक बार फिर से Arvind Kejriwal पर हमला बोला है, निशाना साधा है। सुनिए मनजिंदर सिंह सिरसा क्या कह रहे हैं।
देखिए, जो उन्होंने सॉन्ग में कहा, लगभग लगभग वो सारी बातें उन पे ही लागू होती हैं। आज दिल्ली के लोग भी यही गाना गा रहे हैं कि जिन्होंने शराब घोटाले किए उनको चोट देंगे और जिन्होंने शराब घोटाले करने वालों को जेल में भेजा उनको वोट देंगे। लोग भी आज यही बोल रहे हैं कि जिन लोगों ने स्कूल घोटाले, बस घोटाले, पानी घोटाले किए उनको चोट देंगे और जिन्होंने भ्रष्टाचारियों को जेल भेजने का काम किया उनको वोट देंगे। तो लोग यही कह रहे हैं कि aam aadmi party के झाड़ू को इस बार चोट देंगे और Modi जी के कमल के फूल को इस बार वोट देंगे। Congress का जो मैनिफेस्टो है वो है ही धर्म, धर्म से रंगा हुआ है। हम उसमें धार्मिक रंग कहां डाल रहे हैं? वो सांप्रदायिक है। वो ये कहता है कि हम आपकी जमीन ज्यादा छीनेंगे और एक्सरे के साथ देखेंगे, वो कहता है एक्सरे के साथ, कोई छुपाई चीज भी नहीं छोड़ने वाले गरीब आदमी की। और वो हम किनको देंगे? हम उन लोगों को देंगे जिनको डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने कहा था जिनका पहला हक है। किनका पहला हक है? देश के स्रोतों के ऊपर, जायदाद के ऊपर मुसलमानों का पहला हक है। ये बात Congress अगर कहेगी और फिर ये कहेगी, देखिए आप, आप क्या साबित कर रहे हैं? Modi जी किसान को किसान निधि से पैसे दे रहे हैं और आप कह रहे हैं हम विरासती टैक्स लगा के तेरी आधी जमीन छीन लेंगे। Modi जी एक दुकानदार को बिना किसी गारंटी के लोन दे रहे हैं और तुम कह रहे हो हम विरासती टैक्स लगा के तेरे पिताजी के जाने के बाद तेरी आधी दुकान छीन लेंगे। Modi जी कह रहे हैं कि जो काम करने वाला कारीगर है उसको हम मुफ्त में पैसा देंगे ताकि वो अपना रोजगार कर सके। पच्चीस हजार रुपया उसको दे रहे हैं, पचास हजार रुपया दे रहे हैं, लाख लाख रुपया दे रहे हैं। और ये क्या कह रहे हैं कि तुमने जो वो पैसा इकट्ठा किया होगा हम उसमें से आधी तुम्हारी हमारी सरकार Congress की लेके चले जाएगी। और इस सारा पैसा क्यों इकट्ठा करेंगे? जो वहां किया गया है कर्नाटका के अंदर, बाद में एक विशेष वर्ग को पैसा लुटाया गया है। तो हम सांप्रदायिक रंग नहीं दे रहे, Congress का मैनिफेस्टो ही सांप्रदायिक है। उसका मैनिफेस्टो को लाने का कारण ही ये है, एक विशेष वर्ग की एक तरफा पूरी बल्क वोट लेना चाहते हैं, इसके लिए वो उस समुदाय के लिए ही काम कर रहे हैं और बाकियों को गाली निकाल रहे हैं। देखिए, अगर आपको याद हो, रेडिया टेप्स आई थी, उसमें यही बातें सामने आई थी जो आज प्रधानमंत्री जी ने कहा है। ये बेचारे एक एक साल की बिड लगा रहे हैं। अब लड़ाई तो इस बात की लड़ रहा है, कोई कह रहा पहला साल मैं बनूंगा, कोई कह रहा पहला साल मैं बनूंगा, फिर कोई कहता ना भैया पहला होने वाला ना दूसरा ना तीसरा, लड़ क्यों रहे हो? तो ये लोगों के पास ना विजन है, ना इनके पास कोई सोच है। इनके पास तो सपना है मुंगेरी लाल वाला कि हम एक साल का पीएम राहुल बनेगा, फिर एक साल लालू प्रसाद यादव बनेगा, फिर एक साल Arvind Kejriwal कह रहा मैं बन जाऊंगा, फिर एक साल अखिलेश कह रहा मैं बन जाऊंगा, और फिर ममता जी जब कहते हैं मैं बनूंगी तो सारे लड़ने लग पड़ते हैं, नहीं तू नहीं बनेगी, तो ये तो लड़ रहे हैं बेचारे।
आपको बता दें, वहीं झारखंड के रांची से BJP नेता और केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने भी दिल्ली के CM Arvind Kejriwal पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि शराब घोटाले के बारे में केजरीवाल जी जनता को बताएं कि आखिर उन्होंने किस तरीके से शराब का कारोबार किया है। सुनिए अर्जुन मुंडा का बयान।
देखिए, ऐसा है कि जेल प्रशासन, जांच करने वाले, ये सारे इंडिपेंडेंट हैं। उनको सारी सुविधाएं निश्चित रूप से जो मैनुअल के आधार पर वो मिलना है, इसमें कोई कुछ नहीं कर सकता। ये इस तरह की बातों को यहाँ कह करके उस चीज़ को ढकने का कोशिश और उस पर पर्दा डालने की कोशिश कि जिस पर जिस जो आरोप है, आरोप क्या है, जो आरोप जिसे कहा जाए कि एक तरीके से जैसे देहात में कहते हैं ना कि, और ख़ास करके हम लोग के यहाँ पर बहुत सारे ऐसे दारू पिला के ज़मीन लिखवा लेना, तो वैसे ही दिल्ली में उसमें भी घोटाले की बात, यहाँ कोई ज़मीन लिखवा रहा है, वहाँ ज़मीन के लिए दारू बेचवा रहा है, ये कर रहा है, यह सब क्या कि, कितने तरह की बातें ये, इसके बारे में जनता को बताए ना क्या है, ये बता दे तो बात स्पष्ट हो जाएगी। ये नहीं बता के ये दूसरी बातें कह रहे हैं। यहाँ बात सीएनटी एक्ट की होती है और सीएनटी एक्ट का खुद उल्लंघन करते हैं। सीएनटी एक्ट का उल्लंघन हुआ है कि नहीं, इस पर जवाब देना चाहिए इन लोगों को। सीएनटी एक्ट भगवान बिरसा मुंडा के आंदोलन के बाद बना। उस एक्ट को ताक पर रह करके अगर ज़मीन का हस्तांतरण हो रहा है तो ये दुर्भाग्यपूर्ण है ना।
आपको बता दें कि जब से Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी हुई है, सुनीता केजरीवाल लगातार एक्टिव है। वो न सिर्फ दिल्ली की जनता से लगातार बातचीत कर रही हैं, बल्कि पार्टी का कामकाज भी देख रही हैं। अब वो चुनाव प्रचार अभियान में भी उतरने जा रही हैं। वो दिल्ली की सभी सात लोकसभा सीटों के लिए चुनाव प्रचार करेंगी। बता दें कि 19 अप्रैल से 1 जून के बीच सात चरणों में देश भर में चुनाव कराए जा रहे हैं। वहीं नतीजे 4 जून को आएंगे और इस बार देश की राजधानी दिल्ली में एक ही चरण में चुनाव होंगे। यहाँ छठे चरण में 25 मई को वोट डाले जाएंगे। दिल्ली के साथ ही हरियाणा के गुड़गांव और फरीदाबाद में 25 मई को मतदान होगा। वहीं उत्तर प्रदेश के नोएडा और गाजियाबाद में 26 अप्रैल को मतदान होगा। अगर बात हम नोएडा गाजियाबाद की करें तो आज वहां पर मतदान हो रहा है, लेकिन फिलहाल अगर हम दिल्ली की बात करें तो दिल्ली की सात विधानसभा सीट इस वक्त BJP के लिए खास मायने रखती है। तो वहीं aam aadmi party और India अलायंस यहां पर मिलकर के चुनाव लड़ रही है। ऐसे में aam aadmi party की ओर से अब arvind kejriwal की पत्नी सुनीता केजरीवाल जो है वो कमान संभालती हुई नजर आएंगी। लेकिन जिस तरीके से यहां पर बाकी नेताओं को दरकिनार किया गया है, फिर चाहे वो संजय सिंह हो, सौरभ भारद्वाज हो या फिर आतिशी हो, ये लगातार सवाल उठ रहे हैं। क्या लोगों का कहना ये है कि अब सुनीता केजरीवाल सीधे फ्रंट रो पर आ चुकी हैं? अगर दिल्ली के CM arvind kejriwal ज्यादा दिनों तक जेल में रहते हैं और उनके इस्तीफा देने की नौबत आ जाती है तो क्या दिल्ली का नया CM सुनीता केजरीवाल होंगी? क्योंकि अभी तो खैर उन्होंने ना तो पार्टी की सदस्यता ग्रहण की है और ना ही किसी भी तरीके का चुनाव लड़ा है, लेकिन अभी भी कयास लगाए जा रहे हैं, सवाल ये उठाए जा रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से पहले बातें हो रही थी, जिस देखने को मिला था कि arvind kejriwal की गिरफ्तारी होती है, मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी होती है, तो ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा था कि पार्टी के ही नेता जो हैं वो आगे आकर के CM की कुर्सी संभालेंगे, दिल्ली के नए CM होंगे। फिर चाहे वो संजय सिंह हो सकते थे, सौरभ भारद्वाज हो सकते थे या फिर आतिशी हो सकती थी। लेकिन अचानक से arvind kejriwal ने सुनीता केजरीवाल को आगे किया और जब से दिल्ली के CM arvind kejriwal सलाखों में गए हैं तब से सुनीता केजरीवाल लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हुई नजर आती हैं और गठबंधन की जो चुनावी रैलियां हैं उसमें भी संबोधित करती हुई नजर आती हैं। जब arvind kejriwal जेल में गए थे तो बाकायदा सुनीता केजरीवाल arvind kejriwal से मिलने जाती हैं और उनके द्वारा क्या संदेश दिया गया, ये सुनीता केजरीवाल CM की कुर्सी पर बैठ करके लोगों को सुनाती हैं कि आखिर arvind kejriwal ने दिल्ली की जनता को क्या संदेश भेजा है। इतना ही नहीं, जब गठबंधन की जो रैली थी वो आयोजित की गई थी झारखंड में, तब भी वहां पर सुनीता केजरीवाल पहुंची थी aam aadmi party की ओर से और बाकायदा उन्होंने भाषण दिया था और ये कहा था कि कैसे उनके पति यानी कि arvind kejriwal को सलाखों के पीछे भेजा गया है। खास तौर से अगर बात हम आम, aam aadmi party की करें तो aam aadmi party ये कैंपेन चला रही है कि जेल का जवाब वोट से। तो जिस तरीके से ये कैंपेन है, देखना दिलचस्प होगा कि क्या सफल हो पाता है या नहीं। लेकिन अगर BJP की बात करें तो BJP ने भी दिल्ली की सात सीटों पर एक के एक से बढ़कर के एक दिग्गज को चुनावी मैदान में उतारा है। फिर चाहे अगर हम बात वीरेंद्र सचदेवा की करें, बांसुरी स्वराज की करें या फिर मनोज तिवारी की करें, ये ऐसे दिग्गज नेता हैं जिन्हें BJP ने इस बार दिल्ली की इन सीटों पर चुनावी मैदान में उतारा है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।